गुरु दक्षिणा के नाम पर एक वकील ने अपनी ही लॉ की छात्रा के साथ रेप करने की कोशिश की। यह कोई फिल्मी कहानी नहीं है, बल्कि हकीकत है। कहा गया है कि गुरुर ब्रह्मा, गुरुर विष्णु, गुरुर देव महेश्वरा, गुरुर साक्षात परम धर्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। मतलब कहे तो गुरु की महानता का कोई वर्णन नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के कारण आज इसी गुरु के कारनामे के ऊपर सवाल उठ रहे हैं। पूरा माजरा आपको बताते हैं। पटना के एक सीनियर एडवोकेट के यहाँ इंटर्नशिप करने आई लॉ की स्टूडेंट ने रेप का आरोप लगाया है। लड़की ने बताया कि वह निरंजन कुमार के यहाँ इंटर्नशिप करने आई है। शुक्रवार देर रात निरंजन कुमार जबरदस्ती उसका हाथ पकड़ लिया। वह मुझे बेडरूम में लेकर गए, कपड़ों के अंदर हाथ डालने लगे। मैंने मना किया तो बोलने लगे यह तो गुरु दक्षिणा है। मैं जैसे तैसे वहां से बचकर भागी। पुलिस ने स्टूडेंट्स के बयान के बाद एफआईआर दर्ज कर लिया है। जिस सीनियर एडवोकेट के ऊपर गंभीर आरोप लगा है उसे भी हिरासत में ले लिया गया है। यह पूरा मामला राजधानी पटना के शास्त्री नगर थाने इलाके की है। पुलिस को दिए बयान में पीड़िता ने बताया कि जब वो ऑफिस पहुंची तो उसके दोस्त को सीनियर एडवोकेट ने किसी बहाने से नीचे भेज दिया। आरोप है कि निरंजन कुमार ने पहले जबरन उसे अपने बगल में बिठा लिया, फिर दरवाजा बंद करने को कहा। जब छात्रा ने आपत्ति जताई तो उन्होंने कहा कि आप बहुत खूबसूरत हैं। इसके बाद छात्रा को जबरदस्ती गले लगा लिया और आई लव यू कहने लगा। इसी कारण मैं आपको रोज देर रात ऑफिस में रोकता हूं, ऐसा निरंजन ने बताया। पीड़िता ने पुलिस से कहा कि निरंजन ने जबरन मेरा हाथ पकड़ लिया, बगल के कमरे की तरफ ले जाने लगे जो कि उनका बेडरूम था। जब मैं काफी डर गई, सहम गई, तब एडवोकेट ने कहा डरो मत, यह तो गुरु दक्षिणा है। इसके बाद पीड़िता ने घर से फोन आने की बहाना बताया और वो फोन पर बात करने के बहाने से थोड़ी दूर हटी और अपने दोस्तों को फोन मिलाया और फिर वहां से किसी तरीके से बचकर बाहर निकली। अब इस मामले में शनिवार को पुलिस ने एफआईआर दर्ज करके कार्रवाई करने की बात कही है। फिलहाल जांच के दरमियान सीनियर एडवोकेट के खिलाफ सबूत जुटाए जा रहे हैं। वैसे मामला की जानकारी होते ही पीड़ित स्टूडेंट के कॉलेज के कई छात्र उस अपार्टमेंट में पहुंच गए। पीड़िता के दोस्तों ने मौके पर जमकर हंगामा किया। इस बीच पुलिस आई और स्टूडेंट को समझा बुझाकर मामला को शांत करवाया। पुलिस मौके पर पहुंचकर निरंजन कुमार को उनके ऑफिस से हिरासत में ले लिया। जब उन्हें थाना लाया गया तो उनके पक्ष में पैरवी करने वालों की भीड़ लग गई। थानेदार के मोबाइल पर देर रात तक पैरवी करने वालों की लगातार अलग अलग फोन कॉल आने लगे। वैसे हमारे देश में अक्सर होता है, क्राइम करने के बाद चाचा हमारे विधायक हैं, चाचा हमारे मंत्री हैं, पुलिस में है, उनसे बात कर लीजिए, ऐसी आम बातें होती रहती है। और यही एक सबसे बड़ा कारण है कि लोग अपराध करने के बाद बाज नहीं आते।